दोस्तों स्वागत है आप सभी का चैनल पर और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इंटेल i5 को कंपेयर करने वाले हैं Ryzen 5 से, जो कि लैपटॉप के APUs या CPUs हो चुके हैं। तो इन दो को हम कंपेयर करने वाले हैं और मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों में से कौन सा बेटर रहेगा आपके लिए और कौन सा इन जनरल जो परफॉर्मेंस है इन दोनों में से किसके परफॉर्मेंस यहाँ पे बेटर रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो i5 eleventh generation के लेटेस्ट CPU के बारे में बात करें जो कि हो गया 11300H की, और इसको कंपेयर करने वाले Ryzen 5 4600H के साथ में। i5 की बात करें तो ये आता है 4 कोर 8 थ्रेड्स के साथ में, जबकि जो Ryzen है वो आता है 6 कोर्स 12 थ्रेड के साथ में, जो कि आपको अभी से ही लग रहा होगा कि यहाँ पे कौन सा बेटर होने वाला है, लेकिन फिर भी पहले पूरे स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। i5 की जो बूस्टिंग है वो है 4.4 गीगाहर्ट्ज़ तक, लेकिन ये टोटली डिपेंड करती है कि इसमें जो भी आप लैपटॉप यूज़ करने वाले हो उसका कूलिंग सिस्टम कैसे है और क्या थर्मल्स है, तो उसके हिसाब से डिपेंड करता है कि बूस्टिंग कितनी जाएगी। तो इसलिए जो स्पेसिफिकेशन वाइज है वो उसकी बूस्टिंग है 4.4 गीगाहर्ट्ज़, लेकिन जो एक्चुअल परफॉर्मेंस होगी वो यहाँ पे अलग हो सकती है। और जो Ryzen 5 की बूस्टिंग है वो यहाँ पे 4.0 गीगाहर्ट्ज़ की है, और ध्यान रखना कि Ryzen में कोर्स और थ्रेड्स ज़्यादा है। इंटेल में आपको 8 MB की कैश देखने को मिल जाती है और जो AMD है उसमें आपको 11 MB की कैश देखने को मिल जाता है। इंटेल की जो TDP है वो 35 वाट्स है और जो AMD Ryzen की TDP है Ryzen 5 की वो यहाँ पे 45 वाट्स की है। दोनों में जो TDP है वो कॉन्फ़िगरेबल है, यानी आप TDP को इंक्रीज़ कर सकते हो थोड़ा या डिक्रीज़ कर सकते हो परफॉर्मेंस गेन करने के लिए या बैटरी इंप्रूवमेंट्स के लिए, तो वो आप दोनों में ही कर सकते हो। इंटेल का जो GPU है वो यहाँ पे है आयरिस XE GPU और जो AMD में है वो आपको रेडियन GPU देखने को मिल जाता है जिसमें 6 कोर्स है। इंटेल का जो GPU है आयरिस XE GPU ये 1300 मेगाहर्ट्ज़ पे चलता है और जो Ryzen 5 का GPU है जो कि रेडियन ग्राफिक्स हो गया वो यहाँ पे 1500 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक रेट पे चलता है। इंटेल में आपको PCI जेन लेटेस्ट 4.0 देखने को मिल जाता है, जबकि जो Ryzen है वो PCI जेन 3.0 ही अभी भी सपोर्ट करता है। हालांकि आप Ryzen के 5000 के साथ में जा सकते हो, उसका भी कंपैरिजन वीडियो आने वाला है, तो इसलिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो। अब बात करते हैं इसके एक्चुअल परफॉर्मेंस के बारे में, यानी सीनेबेंच R20 स्कोर्स के बारे में। तो जो सीनेबेंच R20 के स्कोर्स है वो Intel i5 11300H ने स्कोर किया है मल्टी कोर्स में 2148 एवरेज पॉइंट्स, और जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है i5 की वो यहाँ पे देती है 546 पॉइंट्स। वहीं जो Ryzen है उसके सिंगल कोर परफॉर्मेंस के पॉइंट्स है 447 और जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे आपको शॉकिंग दिखेगी, क्योंकि यहाँ पे जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस है वो है 3240 सीनेबेंच R20 points. तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जो Ryzen के मल्टी थ्रेडिंग जो स्कोर्स है यानी मल्टी थ्रेडिंग परफॉर्मेंस है वो आपको बेटर मिलेगी, क्योंकि 6 कोर 12 थ्रेड्स है, और जो इंटेल है उसमें आपको कम थ्रेड्स मिल जाते हैं, लेकिन जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है वो आपको काफ़ी बेटर देखने को मिल जाती है। तो इन दोनों में से कौन सा अच्छा हो गया, तो सिंगल कोर में इंटेल ज़्यादा अच्छा है और मल्टी कोर में AMD आपको बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है। तो अगर आप मल्टी थ्रेडिंग वर्क ज़्यादा करते हो, जैसे कि एडिटिंग हो गया, तो आपको ऑफकोर्स AMD के साथ ही जाना चाहिए। गेमिंग में भी आपको AMD बेनिफिट देगा, ऐसा नहीं है कि नहीं देगा, ऑफकोर्स ऑप्टिमाइजेशन पे डिपेंड करता है। और इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है वो लैपटॉप के प्राइसिंग, बजट और दूसरे स्पेसिफिकेशन पे भी डिपेंड करता है। तो इसलिए हम यहाँ पे ज़्यादा बात नहीं कर पाएंगे कि आपके लिए आपके लिए ही कौन सा बेस्ट है, लेकिन आप खुद डिसाइड कर सकते हो इस जो भी मैंने आपको स्पेसिफिकेशन और बेंचमार्क्स बताए उनके बेस पे कि आपके लिए कौन सा यहाँ पे बेटर रहेगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखनी है तो चैनल TechnicalGuideKV को भी कर लेना सब्सक्राइब। आज के इस वीडियो में इतना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू.